जी नमस्कार, आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ डेमोक्रेसी 24 और मैं भारती हूँ। इस वक्त हम मौजूद हैं झज्जर में और मेरे साथ आप देख पा रहे हैं तस्वीरों में कि प्रवक्ता है आम आदमी पार्टी से अभीता और महिला जिलाध्यक्ष भी हैं। आज आम आदमी पार्टी की एक बड़ी जीत हुई है, वो चंडीगढ़ मेयर वाला है मामला है वो आज है निपट गया है। उसके बाद है नया मेयर है वो बना दिया गया। उसके बाद है हम इसकी राय है जानेंगे। अभीता, आज बड़ी आम आदमी पार्टी की एक जीत हुई, क्या कहेंगे?
देखिए, सबसे पहले तो मैं आपको और आपके सभी दर्शकों को नमस्ते कहती हूँ और बहुत बहुत बधाई आपको भी और मुझे भी, हम सारे भारतवासियों को।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये एक लोकतंत्र की जीत है और जैसे कि हमारा देश इतनी मुसीबतों के बाद 200 साल की गुलामी के बाद हमने लोकतंत्र को पाया, तो कहीं ना कहीं अगर हम ये देखें कि बीजेपी के दौरान हमने ये बहुत सारी जगह देखी है कि इस तरह से लोकतंत्र की हत्या होते हुए, चाहे वो कभी अध्यादेश लाया जाता है या इलेक्शन में तोड़-जोड़ की राजनीति हो या फिर मेयर इलेक्शन में जैसे अनिल मसीह मसीह थे, उन्होंने पीठासीन अधिकारी होते हुए उन्होंने सिर्फ हस्ताक्षर करना था, बट उनका 11 के नियम के तहत यही बनता था, बट लेकिन वो क्रॉस करते हुए मिले और जिस पर सुप्रीम कोर्ट ने आज अपना जजमेंट दिया।
हम्म। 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 हम्म।
तो ये देखा जाए तो एक बहुत ही बहुत ही मजबूत, बहुत ही अच्छा फैसला, बहुत ही सकारात्मक फैसला कोर्ट की तरफ से आया, जो कि बहुत ज़रूरत थी आज के इस अलोकतांत्रिक माहौल में।
हम्म। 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 हम्म।
तो सभी भारतवासियों को, ये सिर्फ आम आदमी पार्टी की जीत नहीं है, सारे देश जितने भी वासी हैं उनके लिए जिस तरीके से लोकतंत्र को आज बचाया गया है, उस तरीके से सबको बहुत बहुत मुबारक हो, बधाई हो।
जी, लंबी लड़ाई लड़ी आम आदमी पार्टी ने, सुप्रीम कोर्ट तक आप गए, संघर्ष कर रही है आम आदमी पार्टी। तो हरियाणा में किस तरह से भविष्य देख रहे हैं? आज एक जान डाल दी गई है दोबारा से, अरविंद केजरीवाल ने भी शुक्रिया अदा किया है सुप्रीम कोर्ट का।
देखिए, हमारी पार्टी वैसे ही संघर्ष से आई है, ठीक है, और हमने इस देश को आज़ादी भी संघर्ष से पाया है।
हम्म।
तो जो इस देश को चलाने के लिए जो हमारा संविधान है वो सबसे सर्वव्यापी है, उसी के हिसाब से हम सब हैं और उसमें हमारी मान्यता विश्वास होना ही चाहिए सभी राजनीतिक पार्टियों का।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो आज जिस तरीके से कोर्ट ने ये अहम फैसला दिया, इतने सारे दबाव आप जानते हैं बहुत अच्छे तरीके से, चाहे वो एक टू टायर का एक छोटे से इलेक्शन के लिए जिसमें आ, मतलब बीजेपी अपनी हार बर्दाश्त नहीं कर पाई।
हम्म।
पहले उन्होंने आ, बीमार करा दिया अधिकारी को, इलेक्शंस को डिले कराया, फिर सुप्रीम कोर्ट के बाद उन्होंने इलेक्शन कराया, तो उसके बाद उस इलेक्शन में उन्होंने कैमरे ऑन कैमरे पे आ, मतलब चोरी की।
हम्म।
तो इसे समझ सकते हैं कि एक इतनी बड़ी जो पार्टी है जो अपने आप को ये कहती है कि पूरे विश्व में हम सबसे लोग मतलब एक बड़ी पार्टी है, ठीक है, और वो अगर ऐसा कर रही थी तो कैसा एक मैसेज आता है लोगों के बीच में।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो आज जो ये हुआ तो कोर्ट का डेफिनेटली आज उसने जो आम लोग हैं, पार्टियाँ ही नहीं सिर्फ़ आम लोगों का विश्वास भी जो हमारे न्याय प्रणाली में है उससे कायम रहा और ये बहुत बहुत ज़रूरी है किसी भी लोकतंत्र के लिए। तो आज का फैसला बहुत ही सही था।
आम आदमी पार्टी ने है संघर्ष किया और उसके बाद ही ये रिज़ल्ट आया। और किसान भी हैं संघर्ष कर रहे हैं सरकार काफ़ी दबाने की कोशिश कर रही है। लगातार बॉर्डरों पे हैं हज़ारों की संख्या में महिलाएँ किसान हैं वो पहुँची हैं पुरुष किसान हैं वो पहुँचे हैं कहीं कील गाड़ दी गई है कहीं बड़े बड़े बैरिकेड्स लगा दिए गए हैं कहीं कुछ कहीं ड्रोन से उनके ऊपर कुछ कुछ डाला जा रहा है। किस तरह से इस सरकार को आप देख रहे हैं? क्या ये रवैया ठीक है सरकार का? कितनी परेशानियाँ हैं वो किसानों को झेलनी पड़ रही हैं और सरकार है कि मानती नहीं। क्या मानते हैं इसके पीछे आप?
देखिए एक तो बड़ा दुखदाई है ये सब चीज़ें दुर्भाग्यपूर्ण है सारी जो भी इंसिडेंट हुए हम्म। जो भी घटनाक्रम हुआ। हम्म। हम देख सकते हैं कि एक तो जो बैरिकेडिंग की गई वो 11 तारीख से ही स्टार्ट कर दी जबकि दिल्ली कूच आने के लिए 13 फरवरी को किसानों का आह्वान था। और इसके बावजूद 11 तारीख को वो मतलब एक देखिए पहली बात तो ये आ, मतलब लोकतंत्र नहीं है इस तरीके से अगर आप कह रहे हैं कि सुरक्षा व्यवस्था को बनाने के लिए आपने अहम लिया जब तेरह तारीख से पहले ही आपने एक बैरिकेडिंग नहीं दो तीन सात आप शंभू बॉर्डर पे अगर देखोगे तेरह से चौदह बैरिकेडिंग है और उस हम्म। तेरह चौदह बैरिकेडिंग में भी क्या है सात पहले आए लोहे की बैरिकेडिंग है फिर सीमेंट की है उसके बाद हम्म। उनके ऊपर किले हैं तारे हैं और उनको सीमेंट से भी पक्का किया है। आप इससे जो सार्वजनिक प्रॉपर्टी है जिसमें हम टैक्स पे करते हैं उसको खराब कर रहे हो और न्याय व्यवस्था के नाम पे इतनी अलोकतांत्रिक चीज कर रहे हो प्रदर्शन करना अपनी हम जो भी एक नागरिक है उसका एक अधिकार है आर्टिकल 19 बोलता है कि वो धरना कर सकते हैं वो अपनी बात रखने के लिए प्रधानमंत्री जी के पास जा रहे थे और किसानों ने ऐसा नहीं है कि उन्होंने ये नहीं किया। पहले भी जब ये ट्वेंटी ट्वेंटी में जब उन बल्कि नवंबर 2021 में खुद स्वयं हमारे जो प्रधानमंत्री जी हैं उन्होंने ये कहा था कि उनकी सारी मांगे मान ली जाएँगी। बट वो नहीं मानी उन्होंने एक डेढ़ साल वेट किया उसके बाद आज उन्होंने लगभग एक डेढ़ महीना पहले अल्टीमेटम दे दिया था कि हम तेरह फरवरी को कूच करेंगे। उसके बाद भी जब उन्होंने देखा कि सरकार ने उनके लिए कुछ भी नहीं किया ना बजट में आया तब जा कर के उन्होंने उससे भी पहले आठ तारीख को भी उन्होंने जो क्या नाम है सरकार की तरफ़ से बातचीत की चार बैठकें बातचीत की हो चुकी हैं। बहुत ही मतलब बहुत ही आराम से बातचीत और पूरी बातचीत को शांतिपूर्ण तरीके से किसानों ने की है। तो इसमें मुझे नहीं लगता या कोई भी इस बात से सहमत नहीं हो सकता कि जो किसान है उनको वो कोई ऐसी चीज़ कर रहे हैं। ये तो हमारे देश की आज़ादी का मूलभूत भी अगर हम देखें तो हमारा देश भी आज़ाद इन्हीं चीज़ों से हुए धरना प्रदर्शन हमने किया है। तो ये चीज़ें देखने के बाद ये लगा और ऐसा नहीं है और फिर थोड़ा आपत्ति मुझे ये लगी कि जिस तरीके से उनको कभी खालिस्तानी कभी उनको सुरक्षा व्यवस्था के नाम पर उनको इतनी बुरी तरह से मतलब जो ये कुचलने की बात है, ये कितना गलत है कि आपने दिल्ली को, अरे पंजाब के बॉर्डर से भी नहीं निकलने दिया आपने, हरियाणा के बॉर्डर से भी, और आपने अभी से 11 तारीख से दिल्ली के सारे बॉर्डर्स बंद किए हुए, जिससे कितने लोगों को परेशानी है, बच्चों के ट्वेल्थ के एग्जाम्स चल रहे हैं, आपने पंद्रह राज्यों में इंटरनेट की सुविधाएँ ठीक है, उसके बाद 144 की धारा, दो महीने के लिए चंडीगढ़ में 144 की धारा, तो मतलब आपने तय कर लिया है कि ये धरना शांत शांति से सुलझाना ही नहीं है।
हम्म। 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 हम्म।
तो इससे यही मंशा नजर आती है कि आपने उनके आने से पहले 144 सारी मतलब उनको कुचलने की पूरी तैयारी, तो इसे कहाँ से आप ये कह देंगे कि ये लोकतांत्रिक है?
हम्म।
तो ये बहुत ही अराजकता है और तानाशाही है।
हम्म। हम्म।
तो ये बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है कि जो जिनको जिनको अन्नदाता कह कह कर ये वोट मांग लेते हैं, जब वो अपने अधिकार के लिए आ रहे हैं, बहुत शांति शांतिपूर्ण तरीके से धरना करना चाहते हैं, सरकार सुनना ही नहीं चाहती उनको।
हम्म।
और उस पर भी सुनना, जिस जो वादा खुद स्वयं माननीय प्रधानमंत्री जी ने किया, उसी वादे को याद दिलाने वो लोग आ रहे थे, तब भी उनको कुचला जा रहा है।
हम्म। हम्म। हम्म।
आप उनको कमजोर ना समझे।
अभी तो आप भी जाएंगे समर्थन।
देखिए डेफिनेटली, देखिए हाँ, मैं बिल्कुल आपको सच्ची बताऊं, जो हमारा बचपन ज़्यादातर अगर जो भी विलेज से जुड़ा हुआ होता है, आपका बचपन खेतों, आप स्कूल से ख़त्म होते सबसे पहली चीज़ होता है कि आप अपने दादा दादी के साथ खेतों में भागते हो।
हम्म। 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 हम्म।
तो मेरा एक जुड़ाव खेती से, क्योंकि मेरे फादर भी किसान, दादी या मेरा परिवार वैसे तो, तो मुझे वो एक जुड़ाव भी है।
हम्म।
और सच्ची बताऊं, मुझे बहुत दुख हुआ जब उनके ऊपर पैलेट गन से, प्लास्टिक की ऐसे उनको मारा जा रहा था, और उसके बावजूद भी एक बहुत ही साहसिक कार्य मुझे ये लगा किसानों ने पतंग से ड्रोन अपने बचाव के लिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो मुझे आप ये सोचिए ना, वो किसान कितना इनोवेटिव है, वो अगर आप उसके ऊर्जा को दिशा दें, एक सरकार उनके लिए कार्य करे, तो यही किसान भारत को ऊंचाइयों में लेकर जा सकता है।
हम्म। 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 हम्म।
बट लेकिन ऐसा ना करके आपने किसानों को ऐसे कमजोर ना समझे।
हम्म।
मैं भी एक किसान की बेटी हूँ, ठीक है, और बड़ा दुख डेफिनेटली मैं वहां जाऊंगी।
हम्म। हम्म। किस बॉर्डर पे आप समर्थन करने जाएंगे?
देखिए वो तो आने वाला समय बताएगा।
हम्म।
मैं आज सच ही बताऊं, क्योंकि आ, कई बार हम जैसे हम राजनीतिक पार्टी से हैं, तो ये पूरा मुद्दा एक गैर राजनीतिक है, तो हम चाहते हैं कि जितना गैर राजनीतिक एक चीज़ रहे और वो उनकी डिमांड, तो उस हिसाब से उनका उतना ही मजबूत प्रदर्शन रहेगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो जिस तरीके से भी ये लोग इनको हम जहाँ भी समर्थन, बिल्कुल डेफिनेटली मैं तो सच्ची बताऊं तो एक अ, हम किसी पार्टी से जुड़ने से पहले मैं एक किसान की बेटी और उसके उससे पहले एक भारतीय नागरिक होने के नाते इस तरीके के जो अधिकार है उनके लिए जब वो इस तरीके की मांग उठा रहे हैं तो डेफिनेटली मैं ज़रूर जाऊँगी और बहुत कुछ वहाँ के लोगों से जिस तरीके से अ, किसानों के बीच में रह के एक बहुत अच्छा अनुभव भी होगा कि किस तरीके से कितनी इतनी अराजकता के बावजूद, इतनी तानाशाही के बावजूद वो लोग बड़े शांतिपूर्ण तरीके से प्रदर्शन कर रहे हैं।
हम्म। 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 शुक्रिया अभीता बातचीत के लिए आज के लिए।
Thank you, thank you so much.
तो ये थी मेरे साथ आम आदमी पार्टी से प्रदेश प्रवक्ता हैं और आज किसानों का जो मुद्दा चला हुआ है उस पर भी अपनी बात रखी। और दूसरी बात है कि आज आम आदमी पार्टी ने है वो सुप्रीम कोर्ट जाकर है अपना अधिकार है हासिल किया और आम आदमी पार्टी से हैं अब चंडीगढ़ के मेयर हैं वो बने हैं। और तमाम जो मुद्दे होंगे, जो खबरें होंगी वो हम आप तक दिखाने की कोशिश करेंगे। जब तक बने रहे मेरे साथ और देखते रहे वॉइस ऑफ डेमोक्रेसी 24। शुक्रिया।